तो अभी सुबे की मॉर्निंग हो चुकी है अभी नौ बज़रे हैं सुबे के और ये भावी सोके अब उठिये भाई इतने लेट क्यों उठे अब जब जल्दी चुटी आप बोलते हो जब जल्दी चुटी में तो गुशा करते हैं जल्दी क्यों ठी और आप अब अभी पापा के पास और आज काफी दिन बाद भाई धूप लगी ए मौसम साफ है नहीं तो बहुत दिन से ना क्लावडी-क्लावडी रह रहा था मौसम काउंजी क्लास में हो गया रहा है और फोर्थ में हो गया बता आपको आप यह फोर्थ में हो गया है दादी जी तो काम कर रहे होगे अभी मुझी क्या बता काम कर रहे है शौप में इदर ही रहो बिन जाना उपर बापा पापा अभी दूप में मैठे है इदर अधी दियाज लेट उठाना ही बहुत आप से भी बाप में हो इसको तो बाद सब गूमना है वरे परे अभी आगया हुए अपने खेत में गाय का गोबर लेके वहां नीचे गोबर फैंक दिया है और यह जो आप देख रहे हो ना सामने यह प्रिकॉट के पौदे भाई इस पे ना फूल आना शुरू हो चुका है जो फरबरी मन्त होता है इसमें बीस तारी के बाद कभी अभी आगया हुए जगा पर जहां मारा घास होता है वहां पर हमने जो पेड काटा था ना जो हमने उसकी लकडियां बनाई है उसको भी घर ले जाओंगा इस पर डालके जो यह पीछे किल्टा होता है तो एक पंत मेरे दो काम हो जाएंगे तो आदे रास्ते तक तो खेत मे आया ही था तो सोचाब आगे भी चलते है तो बस पहुंची गया हूँ तो इसको लेके सीधे चलते है घर में अब यह रही जी जिसको मुझे ले जाना है और काफी ज़्यादा है भाई इसमें बहुत समय लगेगा और जो यह स्पेड की लकडियां होती है इसको जल्दी जल जाना पड़ता है नहीं तो इसका न विल्कुल आटे की जारा बन जाती है यह ज्यादा मजबूत नहीं होती है ज्यादा लंबे समय तक नहीं टिक पाती तो इसको अभी थोड़े महीनों में जलाना पड़ेगा गर्मियों में तो अभी भाई दिन का खाना पीना करने के बाद मैं आगया हूं अपने खेतों में अप यह जो देख रहे हो इस से करेंगे आज हम भाई अपने पौदों की कटिंग आज से थोड़ा सा मैं कटिंग करने के लिए लेट हो गया हूं पर चलो जब जागो तभी सवेरा तो चल करने यह पोदे भाई अपने एपल के तीन चार पोदे यहां पर इनकी कटिंग करनी है कुछ है प्रिकॉट के पोदे लेकिन यह देखो आप भाई थोड़ा नुकसान हो गया था हमारा यहां पर साथ जब इस बार हुई जी न तो यहां उपर सी रास्ता बिल्कुल नीचे तक हमारे खेत में खेत पहले इतना नीचे था और यह सारी मिट्टी जो आई अभी अभी इसको सही करना पड़ेगा तो चलो चलो अभी अपना काम शुरू करते हैं कटिंग वाला मेन अभी लगबग एक घंटे काम करके भाई मैं आ गया हूँ वापिस अब जा रहूं घर अब बच्चों को सुलाने की ड्यूटी है क्योंकि दिन में दो दो बच्चे सुलाने मुश्किल है तो एक मैं सुलाओंगा एक अंजू सुलाएगी और साथ में भाई यह मटर मिल गई जो कि हमारी मटर लगबग त्यार होने में पांसे आठ दिन है अगर बारिश अच्छी हो जाएगी तो अच्छी निकल जाएगी नहीं तो सूपने लग रही है पर थोड़ी त्यार हो गई है तो अभी चलते सिधे गार